हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class 11th maths chapter 2 relations and function, introduction of exercise 2.3, the modulus function and graph. तो function from real number to real number, function is equal to modulus x, x belongs to real number. तो बच्चे जो आपके पास मॉडुलस फंक्शन होगा तो आपके पास डोमेन क्या होगी, रियल नंबर। आप कोई भी नंबर रियल नंबर ले सकते हैं इसमें, ठीक है। तो जो रेंज आएगी वो क्या आएगी आपके पास, पॉजिटिव रियल नंबर। क्या आएगी बेटा रेंज, पॉजिटिव रियल नंबर, क्योंकि आप मॉडुलस में, अ, कोई भी वैल्यू डालते हैं, पॉजिटिव डालते हैं, नेगेटिव डालते हैं, तो आपके पास आंसर उसका रिजल्ट क्या आता है, पॉजिटिव वैल्यूज, ठीक है बेटा। तो जैसे आप, आप एग्जाम्पल ले रहे हैं, आपके पास ये फंक्शन कैसे होता है, ये फंक्शन होता है जब आप, अ, ज़ीरो से सारे नंबर बड़े हैं, मतलब वो क्या है, ज़ीरो से नंबर बड़े हैं, मतलब पॉजिटिव नंबर है, तो उसके लिए आपके पास फंक्शन होता है एक्स। तो जब भी आप ज़ीरो से छोटी वैल्यू लेंगे तो आपके पास फंक्शन क्या होता है, नेगेटिव, ठीक है बच्चे। तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा, देखिए इसका ग्राफ कैसे बनेगा। आपने लिया एक्स, ये आपके पास एक्स वैल्यू है, दूसरी आपके पास जो वाई फंक्शन है वो क्या है, मॉडुलस फंक्शन है, ठीक है। तो आप बेटा आपने लिया 1 लिया तो आपके पास क्या आएगा, 1 आएगा। आप लेंगे 2 तो 2 आएगा, आप लेंगे 3 तो 3 आएगा, ठीक है बच्चे। आप माइनस थ्री लेंगे तो आपके पास 3 आएगा, माइनस टू लेंगे तो आपके पास 2 आएगा, माइनस वन लेंगे तो आपके पास क्या आएगा, 1 आएगा। ओके हेलो बेटा, देखा फिर आपने, ये आपने माइनस थ्री लिया तो क्या आया था, 3 आया था, माइनस टू लिया 2 आया, माइनस वन लिया 1 आया, ठीक है बच्चे। आप कोई भी वैल्यू डालेंगे मॉडुलस में तो आपके पास क्या आएगा, मॉडुलस जैसे आपने लिया है माइनस वन लिया तो आपके पास 1 आएगा, 2 लिया तो आपके पास 2 आएगा, ठीक है, माइनस थ्री लिया तो आपके पास क्या आएगा, 3 आएगा। क्लियर है बच्चे। तो आप इसका ग्राफ कैसे बनाएंगे, देखिए इसका graph, X axis, Y axis, Y X, Y sorry Y negative, ठीक है। तो आपने बेटा 1 2 3 4 ये ले लिया, आपने 1 2 3 4 ले लिया, 1 2 3 4, माइनस वन, माइनस टू, माइनस थ्री, माइनस फोर ले लिया। ओके बच्चे, और यहाँ पे क्या आएगा, 1 2 3 एंड 4, और यहाँ पे माइनस वन, माइनस टू, Minus three, minus four. Okay बच्चे, आपके पास जब आपने वन लिया तो आपके पास वन आया, टू लिया तो आपके पास टू आया, थ्री लिया तो आपके पास थ्री आया, है ना। तो आपने माइनस वन लिया तो क्या आया था, पॉजिटिव टू आया था, यस। और वन लिया तो क्या आया था, पॉजिटिव वन आया था बच्चे, ठीक है। और ऐसे आप अगर थ्री लेंगे तो आपके पास क्या आएगा, पॉजिटिव थ्री आएगा, है ना। तो आप इसका ग्राफ कैसे बनाएंगे, ये देखिए आप इसका ग्राफ, ठीक है बच्चे, ये इसका मॉडुलस का आपके पास ग्राफ बनेगा। क्लियर है बेटा? ओके, आपको मॉडुलस फंक्शन क्लियर हो गया बेटा। इसमें आपने जो भी वैल्यू एक्स की रखेंगे वो आपको रिटर्न में पॉजिटिव वैल्यू ही देगा। ओके बेटा, चलो नेक्स्ट ग्राफ देखिए आप। नेक्स्ट आपके पास है सिग्नम फंक्शन एंड ग्राफ, ठीक है। सिग्नम फंक्शन में आपको क्या दिया होता है, फंक्शन है आपके पास, रियल नंबर से रियल नंबर है। फंक्शन में आपको जो वैल्यू दी हुई है, देखो जब आप x क्या रखेंगे, ज़ीरो से लेस देन रखेंगे, सॉरी ग्रेटर देन रखेंगे तो आपके पास वन आएगा। जब इक्वल टू ज़ीरो रखेंगे तो ज़ीरो आएगा। जब आप लेस देन ज़ीरो रखेंगे तो नेगेटिव आएगा, ठीक है बेटा। अब लेस देन ज़ीरो से तो नेगेटिव वैल्यूज़ ही होती हैं, तो सभी नेगेटिव वैल्यू के लिए आपके पास क्या आएगा, माइनस वन आएगा। तो सभी पॉजिटिव वैल्यू के लिए आपके पास क्या आएगा, आंसर वन आएगा, ठीक है। और ज़ीरो के लिए इसने ज़ीरो दिया है, मतलब जो आपके पास डोमेन आएगी वो सारे के सारे रियल नंबर आएंगे, और जो रेंज आएगी वो आपके पास लिमिटेड दी हुई है वन ज़ीरो माइनस वन। ओके बेटा, तो आप इसमें देखिए इसका ग्राफ कैसे लेंगे आप। आपने बच्चे, हाँ, तो आप इसका ग्राफ ये देखिए, आप आपने लिया फंक्शन एक्स लिया, ठीक है, तो आप एफ एक्स देख रहे हैं, ठीक है बेटा। तो आपने बेटा आप टू रखेंगे वैल्यू पॉजिटिव तो क्या बनेगा आपका, वन आएगा। थ्री रखेंगे तो क्या मिलेगा, वन रखेंगे, ज़ीरो आएगा तो ज़ीरो आएगा, माइनस वन रखेंगे तो वन मिलेगा आपको, टू रखेंगे तो वन मिलेगा, सॉरी माइनस वन मिलेगा, ठीक है, माइनस वन। तो आप यहाँ पे माइनस थ्री रखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, माइनस थ्री वन मिलेगा, ठीक है बच्चे। क्लियर हो गया ना, ये मुश्किल नहीं है कुछ भी इसमें बेटा, आप इजी है सब, आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए। ओके, आप इसका ग्राफ देखिए, अब इसका सिग्नम फंक्शन का हम ग्राफ कैसे बनाते हैं देखिए बेटा।
वाई एक्स एक्स और ये क्या है वाई। ठीक है बच्चे, आपने लिया यहाँ पे कोई भी वैल्यू लेंगे one two three four five, one two three four five. Okay बच्चे, यहाँ पे minus one minus two minus three minus four. Okay बेटा, देखिए बेटा, आपने जब पॉजिटिव वैल्यू ले रहे हैं तो आपके पास क्या आ रहा है, वन ही आ रहा है ना, तो आप इसके लिए ये लिखेंगे। ठीक है बेटा, आपने ये बनाया ग्राफ, वाई वाई आपके पास क्या रहेगा, वन ही रहेगा। ठीक है बच्चे, तो ये आपने लिया ओपन इंटरवल, ओपन इंटरवल का ये साइन होता है। ठीक है, यहाँ पे सर्कल बना दिया, यह क्या है आपके पास, ओपन इंटरवल। ओके बच्चे, ये आ गया। और नेक्स्ट आपने यहाँ पे देखा, जब आपने नेगेटिव वैल्यू ली तो आपके पास क्या आ रहा था, माइनस वन। कोई भी आपने एक्स की वैल्यू रखी तो आपके पास क्या आया था, ये आपने देना ओपन इंटरवल, और नेगेटिव की वैल्यू माइनस वन थी, आपको वन देंगे, माइनस वन देंगे, माइनस टू देंगे, माइनस थ्री देंगे, माइनस फोर देंगे, तो आपके पास वैल्यू क्या आएगी, माइनस वन ही आएगा। क्या आएगा बच्चे, माइनस वन। और ये क्या था आपके पास, वन। ओके, तो ये आपका हो गया सिग्नम फंक्शन का ग्राफ। नेक्स्ट फंक्शन देखिए आप, नेक्स्ट है आपके पास ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। ठीक है, आपके पास function from real number to real number function, आपके पास ये स्मॉल ब्रैकेट होती है बेटा, क्या होता है, small bracket. Okay, small bracket x small bracket, और x belongs to real number. आपने देखा बेटा, जब ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, आपने इस टाइप से ये जो फंक्शन मिला होता है वो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है। ओके बेटा, आपके पास माइनस वैल्यू कब आएगी, जब आप ज़ीरो से माइनस वन तक कोई भी वैल्यू रखेंगे तो आपके पास आंसर क्या आएगा, स्मॉलेस्ट वैल्यू। स्मॉलेस्ट ज़ीरो और माइनस वन में स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है, माइनस वन। तो smallest value greatest integer function, इसका नाम ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, बट ये देता वैल्यू क्या है हमें, स्मॉलेस्ट वैल्यू देता है। ठीक है, और आपने बच्चे जब ज़ीरो और वन के बीच में कोई भी वैल्यू ली, जैसे पॉइंट फाइव ली, पॉइंट थ्री ली, पॉइंट टू ली, पॉइंट टू टू ली, है ना, पॉइंट नाइन नाइन ली, तो आपको ये आंसर क्या देगा, वन, सॉरी क्या देगा ये आपको, ज़ीरो देगा। क्या देगा, ज़ीरो, छोटी वैल्यू देगा आपको। ओके बच्चे, जब आपने लिया वन लिया, आ, आपके पास वन और टू के बीच में वैल्यू, ये इक्वल टू का साइन है, क्या होता है, इक्वल टू। तो आपने क्या लिया बेटा, जब वन और टू के बीच में वैल्यू ली, ठीक है, ये वन और टू के बीच में जो भी वैल्यू आई, क्या आया, वन पॉइंट फाइव आया यहाँ पे, वन पॉइंट क्या आया बेटा, वन पॉइंट फोर आया, वन पॉइंट सिक्स आया, तो ये किसको अप्रोच करेगा? ये वन को अप्रोच करेगा। किसको अप्रोच करेगा? ये वन को, ठीक है। तो आंसर क्या देगा बेटा? ये वन देगा। ओके बच्चे, ऐसे ही टू और थ्री में जो भी वैल्यू डालेंगे आप तो क्या वैल्यू देगा? ये टू देगा, ठीक है। तो इसका आप ग्राफ देखिए कैसे करेंगे हम इसका ग्राफ। तो देखिए हमने वैल्यू डाली, x की वैल्यू डाली बेटा 1.5, तो आपको क्या मिलेगा? वन। 1.9 डाला तो वन मिलेगा, 2.5 डाली तो टू। जो ये स्मॉलेस्ट वैल्यू है उसको अप्रोच करता है, ठीक है बेटा। थ्री और टू के बीच में जो भी आप वैल्यू डालेंगे वो टू को अप्रोच करेगा, और वन और ज़ीरो के बीच में जो भी वैल्यू डालेंगे आप तो वो ज़ीरो को अप्रोच करेगा, ठीक है बच्चे। तो इसका क्या आएगा बच्चे हमारे पास ग्राफ देखो, आपने बेटा ज़ीरो से वन तक वैल्यू डाली तो आपके पास इसने क्या दिया? वन दिया है ना। ज़ीरो से हमने वन तक वैल्यू डाली तो इसने हमें क्या दिया था? वन, ठीक है बच्चे। तो आप यहाँ पे क्या डालेंगे? ओपन इंटरवल, क्लियर है बच्चे। तो जब आपने टू, तो आपने वन से टू तक कोई भी वैल्यू डाली तो आपको इसने क्या दिया? वन दिया, तो ये ओपन इंटरवल मतलब टू को इंक्लूड नहीं करेगा। और थ्री से फोर आप वैल्यू डालेंगे बच्चे तो आपको ये क्या देगा? थ्री देगा। ओके बेटा। और ऐसे ही माइनस वन है आपके पास, ज़ीरो से माइनस वन वैल्यू डालेंगे तो आपको क्या देगा? ये ज़ीरो देगा। और माइनस वन से टू डालेंगे तो आप माइनस वन देगा ये। क्लियर है बच्चे, है ना। सॉरी यहाँ पे मिस्टेक हो रही है, ये गलत हो रहा है, यहाँ पे ऐसे नहीं होगा, दूसरी तरह से होगा। हाँ बेटा देखिए, आपने जब ज़ीरो से वन तक वैल्यू डालेंगे तो आपको क्या देगा? वो ज़ीरो वैल्यू देगा, मतलब ओपन इंटरवल यहाँ पे वन को इंक्लूड नहीं करेगा। जब आप वन से टू तक वैल्यू देंगे तो वो क्या देगा? वन देगा, टू नहीं देगा, ठीक है। जो भी वन से लेकर टू तक वैल्यू देंगे तो आपको वो क्या देगा बेटा? वन देगा। ओके बच्चे, जब आप टू से थ्री तक वैल्यू कोई भी डालेंगे तो आपको वो क्या देगा? टू देगा, थ्री नहीं देगा। ओके बच्चे, नेक्स्ट आप यहाँ पे ज़ीरो से वन डालेंगे तो वो आपको ज़ीरो बड़ा नंबर हो गया ना, तो वो छोटा नंबर अप्रोच करेगा माइनस ज़ीरो। क्लियर है बच्चे? तो माइनस वन। ओके, तो आप माइनस वन से टू लेंगे तो छोटा नंबर क्या है? माइनस टू, तो माइनस टू को अप्रोच करेगा वो। ओके बच्चे, यहाँ पे फिर से गलत हो रहा है, ये ऐसे नहीं होगा। हाँ बेटा देखिए, आपने जब ज़ीरो से वन दी तो वैल्यू किसको अप्रोच करेगा? वो ज़ीरो को, ठीक है। तो ये ओपन इंटरवल डालेंगे आप, वन को नहीं इंक्लूड कर रहा। फिर आपने वन से टू दिया वैल्यू तो वो किसको इंक्लूड कर रहा है? वन को, टू को नहीं कर रहा वो। फिर आपने टू से थ्री वैल्यू दी तो वो आपको किसको इंक्लूड कर रहा है? टू को इंक्लूड कर रहा है, थ्री को नहीं कर रहा, ठीक है बच्चे। तो यहाँ पे भी ऐसे होगा, जब आप ज़ीरो और माइनस वन को करेंगे तो वो किसको इंक्लूड करेगा? माइनस वन को इंक्लूड करेगा, इसलिए ज़ीरो पे ओपन इंटरवल आ जाएगा, ठीक है बेटा। जब आप माइनस टू और माइनस वन और माइनस टू के बीच में वैल्यू लेंगे, वो इंक्लूड माइनस टू को कर रहा है तो माइनस वन को क्या कर रहा है, एक्सक्लूड कर रहा है, इसलिए यहाँ पे आपका ओपन इंटरवल बनता है। ठीक है बेटा, अब माइनस टू और इसमें माइनस थ्री में आप वैल्यू लेंगे तो वो छोटी वैल्यू कौन सी है, थ्री, इसको इंक्लूड करेगा इसको नहीं, तो यहाँ पे ओपन इंटरवल बनेगा। ठीक है बच्चे, तो आपका ये ग्राफ ऐसे बनेगा। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए बेटा आपके पास क्या है, algebra of real function, addition of two real function, function x, x to real function and g from x to real function. ठीक है बेटा, वेयर एक्स सबसेट है आपका रियल फंक्शन का, रियल नंबर्स का, f plus g from x to R, x belongs to R. F plus g function जो है वो, वो इसको आप कैसे लिखेंगे, F function plus G function. Okay, आप एक एग्जांपल ले रहे हैं बेटा, यहाँ पे देखिए आपके पास है एफ एक्स आपके पास है बेटा एक्स स्क्वायर है, और जी एक्स आपके पास है x square plus two x. Okay बच्चे, तो आपको इसको प्लस करना है, है ना, एडिशन दिया है, तो आपको कैसे करेंगे आप, f plus g x equal to f x plus g x equal to x square plus x square plus two x, तो ये क्या हो जाएगा, two x square plus two x. Okay बच्चे, नेक्स्ट आपके पास है सब्ट्रैक्शन ऑफ रियल फंक्शन, तो आपने एफ एक्स ले लिया, यहाँ पे एक्स ले लिया, जी एक्स आपने ले लिया, टू एक्स ले लिया, प्लस थ्री ले लिया। ठीक है, तो आप एफ माइनस जी कैसे करेंगे, ये function f x minus g x equal to x है, माइनस आपके पास टू एक्स प्लस थ्री है। ठीक है बेटा, आपने ले लिया x minus two x minus multiply होगा अंदर, तो ये minus plus minus minus x minus three, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है बच्चे। नेक्स्ट आपके पास है मल्टीप्लिकेशन बाय अ स्केलर, तो यहाँ पे आपको जो फंक्शन दिया है x function from x to real number, alpha f function equal to alpha f, f function x belongs to x, capital X. ठीक है, तो आपके पास जो अल्फ़ा है बेटा वो क्या है, एक कांस्टेंट नंबर है। अल्फ़ा आपके पास कांस्टेंट नंबर है, जैसे अल्फ़ा आपने ले लिया, अल्फ़ा आपके पास क्या है, कांस्टेंट नंबर है, उसको आप टू भी ले सकते हैं, है ना। तो एफ एक्स एक फंक्शन है, उसको आप टू एक्स ले लीजिए। ठीक है, तो आपको ये मल्टीप्लाई करने के लिए बोला गया है ना, यहाँ पे ये दोनों चीज़ें क्या हो रही है, मल्टीप्लाई हो रही है, मल्टीप्लिकेशन बाय स्केलर। तो आप किसको कैसे लिखेंगे, alpha f x equal to alpha की वैल्यू क्या है आपके पास, अल्फ़ा आ जाएगा, सॉरी अल्फ़ा और फंक्शन आ जाएगा, क्या आ जाएगा, फंक्शन एफ ये क्या है, ये काट दीजिए इसको, ये क्या है आपके पास अल्फ़ा और ये फंक्शन आ जाएगा, ठीक है बच्चे। तो आपने क्या ले लिया इसके बाद, अल्फ़ा की वैल्यू क्या दी है आपने, टू दी है, तो फंक्शन की वैल्यू क्या है, टू एक्स है, तो ये क्या बन जाएगा आपके पास, टू टू ज़ा फोर एक्स। ओके बेटा, नेक्स्ट आप देखिए आपके पास है multiplication by two real function. तो आपके ये फंक्शन होता है function from x to real number होता है, और ये फंक्शन है, अ, जी टू, अ, जी from x to real number, ठीक है। तो, अ, फंक-, आपके पास F G x, x to real number defined by F G ये, ठीक है। तो आपने बेटा आपके पास एग्जांपल जैसे एफ एक्स आपके पास है टू है, ठीक है, और जी एक्स आपके पास है थ्री एक्स प्लस टू। तो आप इसको कैसे करेंगे, एफ और जी आपको दिया है, ठीक है, तो आपने ले लिया F X multiply G X. Okay बच्चे, तो टू है आपके पास और दूसरा क्या है थ्री एक्स प्लस टू, आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स प्लस टू टू ज़ा फोर, ये आंसर आ जाएगा। ओके बच्चे, quotient of two real function है, function from x to real number, x जो सबसेट होता है रियल नंबर का, एफ अपॉन जी। अब आप क्वोशंट है तो वो डिवाइड करेंगे, फंक्शन एफ को, अ, डिवाइड कर रहे हैं जी फंक्शन के साथ, प्रोवाइडर जी एक्स आपके पास ज़ीरो नहीं होगा, ज़ीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर वो ज़ीरो हुआ वो नॉट डिफाइंड हो जाएगा, ठीक है। तो आपने यहाँ पे एफ एक्स क्या लिया, टू लिया, और आपने जी एक्स क्या लिया, फोर एक्स ले लिया, ठीक है बच्चे। तो आपके पास आंसर क्या आएगा, F upon G X equal to F function और जी फंक्शन। तो आपके पास क्या आ जाएगा, टू अपॉन फोर एक्स, तो कितना आ जाएगा, ये कटिंग हो जाएगी वन बाई टू एक्स, तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। होप सो बेटा ये आपको समझ आया होगा। Thank you.